आज की वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास डीसी 12 वोल्ट का एक फ़ैन रिपेयरिंग के लिए आया है और इस फ़ैन के अंदर प्रॉब्लम क्या है कि जब हम इसे 12 वोल्ट की बैटरी दे के चलाते हैं तो ये फ़ैन हमारा बिल्कुल भी काम नहीं करता। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा फ्रेंड कि अगर आपके पास इस टाइप का कोई भी किसी भी कंपनी का फ़ैन है तो उस फ़ैन को कैसे आप स्टेप बाय स्टेप चेक करके repair कर सकते हो। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से पूरा देखना। तो सबसे पहले हमें क्या करना है फ्रेंड, इस फ़ैन की जो पंखड़ी है ना, इसको हमें अलग करना है। तो इस तरीके से देखिए, यहाँ से आपको अंगूठे की मदद से इसे आगे की तरफ ऐसे जोर लगाना है। तो यहाँ पे देखिए हमने पंखड़ी को अलग कर दिया है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हम एक पेचकस लेंगे और पेचकस की मदद से यहाँ पे इस पेच को हमें खोलना है। ये देखिए इस तरीके से हमें पेच को यहाँ पे खोल लेना है। थोड़ा सा हमने देखिए इस साइड वाले को तो ढीला करा है, इस तरीके से देखिए यहाँ पे पेच को हमने ढीला कर दिया और ये वाला जो पेच है ये भी हमारा अंदर की तरफ वैसे चला गया है। यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको अंदर करते हैं तो यहाँ पे इतना हमारा काम हो गया है। तो ये चीज़ हमने निकाल ली है और इस चीज़ की फ़िलहाल अभी ज़रूरत नहीं है, इसको हम साइड में रखेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो बॉक्स है ना, इसी के अंदर हमारी मोटर लगी हुई है और यहाँ पे एक ऑन ऑफ का स्विच लगा हुआ है। तो चलिए इसको भी हम खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन पेज दे रखे हैं, इसको हमें खोलना है। तो यहाँ पे देखिए इन पेज को हम पेचकस की मदद से खोल रहे हैं। इसी तरीके से आपको भी पेचकस की मदद से इन तीनों पेज को खोल लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, काफ़ी टाइट पेज हैं इसके अंदर, लेकिन चलो कोई बात नहीं, खुल रहे हैं, ये अच्छी बात है। कई बार क्या होता है फ्रेंड, ये फ़ैन बहुत ज़्यादा पुराने हो जाते हैं ना, तो इनके पेज वगैरह भी खुलते नहीं हैं, तो काफ़ी दिक्कत होती है। तो यहाँ पे फ़िलहाल कोई बात नहीं, टाइट है पेज लेकिन खुल जा रहा है, ये अच्छी बात है इसके अंदर। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमने इसके तीन पेज ढीले कर लिए हैं और ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने इसे खोल लिया है। तो इसके अंदर देखिए कुछ ज़्यादा कुछ रहता नहीं है, इसके अंदर सिर्फ हमारी एक मोटर लगी होती है और मोटर को ऑन ऑफ करने के लिए एक हमारा स्विच लगा होता है। तो यहाँ पे अब हम क्या करेंगे, एक बार देख लेते हैं कोई वायर वगैरह तो नहीं टूट गई है कि उसकी वजह से भी कई बार प्रॉब्लम आ जाती है ना। तो यहाँ पे देखिए वायर वगैरह तो बिल्कुल सही लगी हुई है, स्विच की जो वायर है वो बिल्कुल सही लगी हुई है। तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम तो नज़र नहीं आ रही। अब यहाँ पे एक चीज़ और हम देख लेते हैं, कई बार ये जो स्विच होता है ये कई बार ख़राब हो जाता है, तो इसको भी हम चेक करेंगे। तो चेक करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे हम 12 वोल्टेज की बैटरी ले रहे हैं और इस बैटरी से हम क्या करेंगे, ये जो वायर है ना, इस वायर को हम यहाँ पे देखिए थोड़ा सा छील लेते हैं।
ये देखिए यहाँ पे एक वायर को तो हम यहाँ पे लगा देंगे और दूसरी वायर को हम यहाँ पे इसके साथ लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसके साथ में लगा दिया है। अब उसके बाद हमें देखिए इस टाइप की चिमटी लेनी है। अब यहाँ पे आप इस टाइप की चिमटी यूज कर सकते हो अगर आप 12 वोल्टेज की कोई भी सप्लाई से टेस्टिंग कर रहे हो तो यहाँ पे ये ओपन वाली चिमटी चल जाएगी, इसमें करंट का कोई खतरा नहीं है। यहाँ पे जब आप एलईडी बल्ब को शॉर्ट करते हो तो वहाँ पे आपको कवर वाली चिमटी की जरूरत पड़ती है, जो कि मैंने आपको बता भी रखा है वीडियो के अंदर। तो हमें क्या करना है, स्विच को चेक करने के लिए इन दोनों पॉइंट को देखिए यहाँ पे डायरेक्ट शॉर्ट करना है। ये देखिए यहाँ पे मैं शॉर्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए चिंगारी निकली और उसके बावजूद भी जो हमारी मोटर है यहाँ पे काम नहीं कर रही है। इसका मतलब क्या है कि स्विच हमारा ओके है, प्रॉब्लम कहीं ना कहीं हमारी इस मोटर के अंदर है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले हम ये जो मोटर वाली वायर है इसको यहाँ से हटा लेते हैं। ये देखिए यहाँ से हम इसको हटाएंगे और ये वाली जो वायर है इसको भी हम यहाँ से हटा लेते हैं। ये हमने काम कर लिया और ये जो वायर है ना बैटरी की, इसको भी हम दूर दूर कर देते हैं, कहीं आपस में ये शॉर्ट ना हो जाए, तो इसको हम थोड़ा सा साइड में कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड ये जो मोटर है ना, इसके आगे यहाँ पे पेच लगा हुआ है, तो हमें इन दोनों पेच को भी खोलना है। इस तरीके से हम आगे के दोनों पेच को खोलेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने आगे के दोनों पेज को खोल दिया। तो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप की इसके अंदर बिल्कुल छोटी सी 12 वोल्टेज की मोटर लगी हुई है। देखिए इसका साइज तो छोटा है लेकिन ये डीसी 12 वोल्टेज पे काम करती है। तो यहाँ पे देखिए ये मोटर हमारी बिल्कुल जाम है। अगर हम इसे आगे से ऐसे घुमाने की कोशिश करें तो ये घूम नहीं रही है फ्रेंड, बहुत ही तगड़े तरीके से जाम हो चुकी है। और मुझे लग रहा है कि ये मोटर शायद अंदर से हीट हो गई है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आई है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले ये देखिए मोटर के साइड में यहाँ पे और एक यहाँ पे इस साइड में चार लॉक से बना रखे हैं, इसको अंदर मेटल को अंदर की तरफ फिक्स कर रखा है, जिसकी वजह से पूरी पैक है। तो हमें इसे खोलना पड़ेगा। तो इसे खोलने के लिए देखिए फ्रेंड आप इस टाइप का कोई भी पेचकस वगैरह ले सकते हो। इसकी मदद से हमें इसे थोड़ा सा जोर लगा के खोलना पड़ेगा। तो मैं एक बार इसे खोल के अलग कर लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड मैंने इस मोटर के पीछे वाले लॉक को खोल लिया है और बहुत मुश्किल से इसका लॉक खुला है फ्रेंड। जो नॉर्मल हमारी तीन वोल्ट वाली डीसी मोटर आती है उसके लॉक तो बड़े आराम से खुल जाते हैं, लेकिन इसका लॉक बहुत ही मुश्किल से खुला है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से एक ओपनर लेना है। इसकी मदद से हम सबसे पहले ये जो पीछे वाली पत्ती है इसको देखिए हम यहाँ से उठाएंगे। इस तरीके से हमें यहाँ से इसके ऊपर उठाना है। तो ये देखिए जो इसकी पीछे वाली पत्ती है हमारी यहाँ पे बाहर निकल गई है। ये देखिए कुछ इस तरीके से पत्ती लगी हुई थी। उसके बाद देखिए फ्रेंड ये प्लास्टिक का और एक सेट लगा हुआ है, तो इसको भी हमें बाहर निकालना है। तो इस तरीके से हम इसको बाहर निकालेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे ये पूरा प्लास्टिक का एक सेट बना हुआ है और इसके अंदर हमारे कार्बन लगे हुए हैं, इसी से मोटर को सप्लाई मिलती है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड इस मोटर के अंदर देखिए ये मोटर बुरी तरीके से जल चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो अंदर पूरा का पूरा काला हो चुका है। एक बार मैं इसे पूरा बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसको हम बाहर की तरफ निकालते हैं, इसकी सारी चीज़ें यहाँ पे ऊपर से जल गई है। आप देख सकते हो कि पूरी की पूरी वायर जो है वो हमारी जल गई है और इसी की वजह से शायद ये मोटर हमारी काम नहीं कर रही थी। तो यहाँ पे फ्रेंड ये जो मोटर है फ्रेंड ये तो हमारी पूरी की पूरी बेकार हो चुकी है। अब हम इस मोटर को यूज नहीं कर सकते, क्योंकि अगर इसके अंदर कार्बन वगैरह की प्रॉब्लम होती तो यहाँ पे हम जुगाड़ कर सकते थे, लेकिन इसकी तो पूरी वायर ही जल गई है और इसका जो नीचे के जो हमारे पॉइंट होते हैं जहाँ पे हम सोल्डिंग वगैरह करते हैं वो पूरा प्लास्टिक का हिस्सा भी जल गया है, तो इसे repair करने का कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे अब हम क्या कर सकते हैं, इसके अंदर फ्रेंड हम ऐसी मोटर मार्केट में मिल जाती है, इस मोटर को ला के इसके अंदर हम दोबारा से लगा के इसे repair करके दोबारा से यूज कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास कोई दूसरी मोटर नहीं है बारह वोल्टेज की, तो यहाँ पे मैं अभी इस फ़ैन को repair नहीं करूँगा। चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।